आपका अपने YouTube channel subhansh classes में हम आपके लिए लेकर आए बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट ऐसे कक्षा बारहवीं हिंदी में जो पूछे जाने वाला निबंध है, मोस्ट इम्पोर्टेंट निबंध है। इस बार की बोर्ड परीक्षा में आपका यही निबंध पूछा जाएगा, जिससे आपके नौ नंबर पूरे पक्के हो जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, यदि पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो हमारा निबंध होने वाला है मेरे प्रिय साहित्यकार जयशंकर प्रसाद जी पर निबंध, या दूसरा टाइप से आपसे पूछ सकता है मेरे प्रिय लेखक या कहानीकार साहित्यकार पर निबंध। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आपकी 24 मार्च को जो परीक्षा होने वाली उस परीक्षा में यह निबंध आने वाला है और आपको 9 नंबर पूरे पक्के होने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। इसके प्रमुख बिंदु लिखेंगे, क्योंकि हमें जो प्रमुख बिंदु लिखना अनिवार्य होता है, क्योंकि इससे हम ये दर्शाते हैं कि हम इन इन टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे या इन इन टॉपिक्स पर लिखेंगे। तो प्रमुख बिंदु लिखना अनिवार्य है। तो हम लिखेंगे प्रस्तावना, साहित्यकार का परिचय, साहित्यकार का साहित्य संपदा, छायावाद के श्रेष्ठ कवि, श्रेष्ठ गद्यकार, उपसंहार। तो प्रस्तावना में लिखेंगे, प्रस्तावना संसार में सबकी अपनी अपनी रुचि होती है। किसी व्यक्ति की रुचि चित्रकारी में है तो किसी की संगीत में, किसी की रुचि खेलकूद में है तो किसी की साहित्य में। मेरी अपनी भी रुचि साहित्य में रही है। साहित्य प्रत्येक देश और प्रत्येक काल में इतना अधिक रचा गया है कि उन सब का पारायण तो एक जन्म में संभव ही नहीं है। फिर भी साहित्य में भी अनेक विधाएं हैं, कविता, उपन्यास, नाटक, कहानी, निबंध आदि। अतः मैंने सर्वप्रथम हिंदी साहित्य का 106 अर्थ यथाशक्ति अधिकाधिक अध्ययन करने का निश्चय किया और अब तक जितना अध्ययन हो पाया उसके आधार पर मेरे सर्वाधिक प्रिय साहित्यकार हैं जयशंकर प्रसाद जी। केवल कवि ही नहीं, नाटककार, उपन्यासकार, कहानीकार और निबंधकार भी हैं। प्रसाद जी ने हिंदी साहित्य में भाव और कला, अनुभूति और अभिव्यक्ति, वस्तु और शिल्प सभी क्षेत्रों में युगांतरकारी परिवर्तन किए हैं। उन्हें हिंदी भाषा को नवीन अभिव्यंजना शक्ति प्रदान की है। इस सबने मुझे उनका प्रशंसक बना दिया है और वह मेरे प्रिय साहित्यकार बन गए। अब साहित्यकार के बारे में जीवन, साहित्यकार का परिचय या जीवन परिचय। श्री जयशंकर प्रसाद जी का जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी के प्रसिद्ध सुंघनी साहू परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम श्री बाबू देवी प्रसाद। लगभग ग्यारह वर्ष की अवस्था में जयशंकर प्रसाद ने काव्य रचना आरंभ कर दी। सत्रह वर्ष की अवस्था तक उनके ऊपर विपत्तियों का पहाड़ टूट पड़ा। इनके पिता, माता व बड़े भाई का देहांत हो गया और परिवार का समस्त उत्तरदायित्व इनके सुकुमार कंधों पर आ गया। गुरुत्व उत्तराधिकारियों का निर्वाह करते हुए।
अनेकानेक महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना करने के उपरांत 15 नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को इनका देहवासन हो गया। अड़तालीस की वर्ष की छोटे से जीवन में इन्होंने बड़े बड़े काम किए। उनकी कथा समुचित अकथनीय है। साहित्यकार की साहित्य संपदा। प्रसाद जी की रचनाएँ 1907 से 1908 ईस्वी में सामयिक पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होने लगी। ये रचनाएँ ब्रज भाषा की पुरानी शैली में थी, जिनका संग्रह चित्राधार चित्राधार में हुआ। 1913 ईस्वी में ये खड़ी बोली में लिखने लगे। प्रसाद जी ने पद्य और गद्य दोनों में साधिकार रचनाएँ की। इनका वर्णीकरण इस प्रकार है। काव्य रचना देख लीजिए। कानन कुसुम, प्रेम पथिक, महाराणा का महत्व, झरना, आँसू, लहर और कामायनी महाकाव्य है। नाटक, उन्होंने कुल तेरह नाटक लिखे। इनमें से प्रसिद्ध नाटक हैं चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, अजात शत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ, कामना और ध्रुव स्वामिनी। उपन्यास है कंकाल, तितली, इरावती। कहानियाँ हैं प्रसिद्ध जी की पाँच कहानियाँ संग्रह छाया, प्रतिध्वनि, आकाशदीप, आंधी और इंद्रजाल। निबंध है प्रसाद जी ने साहित्य के विविध विषयों पर संबंधित निबंध लिखे, जिनका संग्रह है काव्य और कला तथा अन्य निबंध। छायावाद के श्रेष्ठ कवि। छायावाद हिंदी कविता के क्षेत्र का एक आंदोलन है, जिसकी अवधि सन 1920-1936 ईस्वी तक मानी जाती है। प्रसाद जी छायावाद के जन्मदाता माने जाते हैं। छायावाद का एक आदर्शवादी काव्यधारा है, जिसमें व्यक्तिकता, रहस्यात्मकता, प्रेम, सौंदर्य और स्वच्छंदता का सबल अभिव्यक्ति हुई है। प्रसाद की आँसू नाम की कृति के साथ हिंदी में छायावाद का जन्म हुआ। आँसू का प्रतिपाद है विप्लव श्रृंगार। प्रीतम के वियोग की पीड़ा वियोग के समय आँसू बनकर वर्षा की भांति उमड़ती है। जो घनीभूत पीड़ा थी स्मृति सी नभ में छाई, दुर्दिन में आँसू बनकर आज वह आज बरसने आई। प्रसाद जी के काव्य में छायावाद अपने पूर्ण उत्कर्ष पर दिखाई देता है। यथा सौंदर्य निरूपण एवं श्रृंगार भावना, प्रकृति प्रेम, मानवतावाद, प्रेम भावना, आत्मव्यक्ति, प्रकृति का चेतना का आरोप, वेदना और निराशा का स्वर, देश प्रेम की अभिव्यक्ति, नारी के संदर्भ का वर्णन, तत्व चिंतन, आधुनिक बौद्धिकता, कल्पना का प्रचुर रहस्यवाद की मार्मिक अभिव्यक्ति, अनंत इंगित छायावाद की कलागत विशेषताएँ अपने उत्कृष्ट रूप से, रूप में इनके काव्य में उभरती हुई दिखाई देती हैं। आँसू मानवीय विरह का एक प्रबंध काव्य है। इसमें स्मृतिजन्य मनोदशा एवं प्रीतम के अलौकिक रूप सौंदर्य का मार्मिक वर्णन किया गया है। लहर आत्मपरक प्रगीत मुक्तक है, जिसमें कई प्रकार की कविताओं का संग्रह है। प्रकृति के रमणीय पक्ष को लेकर सुंदर एवं मधुर रूपक में यह गीत लहर में संग्रहित है। बीती भिवावरी जागरी, अंबर पनघट में डूबो रही, तारा घट ऊषा नागरी। प्रसाद जी की सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना कामायनी महाकाव्य है, जिसमें प्रतीकात्मक शैली पर मानव चेतना में विकास का काव्यमय निरूपण किया गया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के शब्दों में यह काव्य बड़ी विशद कल्पना और मार्मिक उक्तियों से पूर्ण है। इसके विचारात्मक आधार के अनुसार श्रद्धा एवं रागात्मक व्यक्ति ही मनुष्य को इस जीवन से शांतिमय आनंद का अनुभव कराती है, वही उसे आनंद धाम तक पहुंचाती है, जबकि इंदा या बुद्धि आनंद से दूर भागती है। अंत में कवि ने इच्छा, कर्म और ज्ञान तीनों का समंजन पर बल दिया है। ज्ञान दूर कुछ क्रिया भिन्न है, इच्छा पूरी क्यों हो मन की, एक दूसरे से मिल ना सके यह विडंबना जीवन की। श्रेष्ठ गद्यकार। नेक्स्ट हेडिंग हमारी श्रेष्ठ गद्यकार। गद्यकार प्रसाद जी का सर्वाधिक ख्याति नाटक के रूप में है। उन्हें गुप्तकालीन भारत को आधुनिक परिवेश में प्रस्तुत करके गांधीवादी अहिंसा मूलक देशभक्ति का संदेश दिया। साथ ही अपने समय के सामाजिक आंदोलनों का सफल चित्रण किया। नारी की स्वतंत्रता एवं महिमा पर उन्होंने सर्वाधिक बल दिया। उनके प्रत्येक नाटक का संचालन सूत्र किसी नारी पात्र के ही हाथ में रहता है। उपन्यास और कहानियों में भी सामाजिक भावना का प्राधान्य है। उन्हें दाम्पत्य प्रेम के आदर्श रूप का चित्रण किया है। उनके निबंध विचारात्मक एवं चिंतन प्रधान है, जिनके माध्यम से प्रसाद ने काव्य और काव्य रूपों के विषय में अपने विचार प्रस्तुत किए। उपसंहार। लास्ट हेडिंग है हमारी उपसंहार। पद्य और गद्य की सभी रचनाओं में इनकी भाषा सांस्कृतिक निष्ठ एवं परिमार्जित हिंदी है। इनकी शैली अलंकारिक एवं साहित्यिक है। कहने की आवश्यकता नहीं कि इनकी पद्य रचनाओं में भी इनकी छायावादी कवि हृदय झांकता हुआ दिखाई देता है। मानवीय भावों एवं आदर्शों में उत्तर वृत्ति का सृजन विश्व कल्याण के प्रति इनकी विशाल हृदयता का सूचक है। हिंदी साहित्य के लिए प्रसाद जी की यह बहुत बड़ी देन है। प्रसाद जी की रचनाएं छायावादपूर्ण प्रवणता, शालीनता, गुरुत्व और गंभीरता को प्राप्त दिखाई देती हैं। अपनी विशिष्ट कल्पना शक्ति, मौलिक अनुभूति एवं नूतन अभिव्यक्ति पद्धति के फलस्वरूप प्रसाद हिंदी साहित्य में मूर्धन्य स्थान पर प्रतिष्ठित है। समग्र यह कहा जाता है कि प्रसाद जी की साहित्यिक अभिव्यक्ति बहुत महान है, जिस कारण वे मेरे सर्वाधिक प्रिय कवि हैं। यदि आप इस वीडियो को पीडीएफ में देखना चाहते हो तो आपको गूगल पर सर्च करना होगा W W W dot Subhansh S U B H A N S H C L A double S E S dot com. जब आप गूगल पर सर्च करेंगे W W W subhansh classes dot com तो गूगल पर हमारी वेबसाइट मिलेगी, जहां से आप इसका फुल पीडीएफ सोल्यूशन प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया हो तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। अपने टेलीग्राम पर सर्च करिएगा subhansh classes, तो वहां से आपको मिल जाएगा हमारा टेलीग्राम ग्रुप, तो वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।